बहुत अच्छा गाम किया है सरकार ने तो सभी को देखनी चीए कोई प्रोपोगेंड़ा निया इसमें बस ग्राउंड प्रियालिटी बताई है यह तो बहुत रीसेंट हिस्ट्री है और हमने तभी भी न्यूस पर सब देखा था तो और उसके बारे में जानकरी प्राप करेंगे बहुत अच्छा लगा यामी यामी का में क्याक्टर है अच्छी करिए उन्हें का में कितना इश्रा देना चाहेंगे आप 3.5 तो 4 थाएंग प्रोडूसर डाइरेक्टर का जो इरादा था के पबली को सिक्षित करें 370 के लिए उसमें वो पूरी तरह कामियाब है और हम फिल्म की बात करें तो 370 है कैसा एक्ट है जिसे लागू करने के लिए बहुत कुछ कास्पेर है तो वो सब घटा है फिल्मों में दिखाई गई हाँ पूरी तरह से दिखाई 370 हटाने से पहले वो लो क्या क्या किये और हम लोग को कितना रोके और हम लोग नहीं हटा सके बीच में भी ये कलम आई थी हटाने के लिए लेकिन वो लोग फेल हो गए थे इस बार जब पूरी मीटिंग होई और गवर्नमेंट में और हमारे मध्यान मंत्री और हमारे ग्रेव मंत्री ने फेसला किया कि यह तो बहुत ही ज्याज़तिया हो गई है इसको हटा नहीं है और उन्होंने बहुत चेस्टा करके यह हटाई फॉर्ष अफ में फॉर्ष अप में थोड़ा इंटर्टेनमेंट मार पीट यह वो सब दिखाते हैं सेकेन आप में खाली पालियमेंट राजे सबार लोंक सबार उसका रूल स्बोस्टा पताते हैं यह वेरी नाइस एनाई एजन्ट लगती है और उसने जो फाइडिंग मैटि हमारी सरकार क्या कर रही है यह घर बेठे तो पता चलेगा नहीं और इतना विस्त्रित वीवरन पिक्चर द्वारा ही पता चलता है तो सबको देखना जेवर समझ जाएंगे पांच में से चार जाएंगे अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा और फिल्म को कितना च्छा द कैसी है यह आज पता चला और पहले 370 की पहले भी कैसी थी यह भी इसका मों को कोई आंदाजा नहीं था सिर्फ हम टीवी पे देखते हैं आज भी सुनते हैं सिर्फ सुनने से मिस्गाइड बहुत हो जाते हैं आज सही में पता चला कि क्या हो गया था एक्छिल में कैसे 370 आर्टिकल 370 फिल्म देख रहा है और मुझे बहुत अच्छी फिल्म लगी है और बैस पाच मुझे लगा कि 9 स्टेज ऑफ टाइम है कट टू-कट शुरू होती है कट टू-कट खतम होती है पूरी स्टोरी लाइन जो है मुद्दे को पकड़ के चलती है और फिल्म को जामड़े जो है उन्होंने डिरेक्ट किया हुआ है निर्देशक है उनका डिरेक्शन बहुत शांदार है ओवरॉल जो फिल्म है वो आपको हिट करती है टॉपिक जो है सेंसिटिव है बहुत सालों से इसके बारे में हम बात करते हुए आ रहे हैं उस चीज को फिल्म के आपको अच्छा रहा जानी कि पुल्वामा अटेक्श के बारे में भी इस फिल्म में को बहुत पसंद आई हो लिगी इस फिल्म में कोई इसी कहानी तो है नहीं कि जहां पर मन से डाल दिया हो यह जो एक पूरी जो वाक्या है जो घटना करम है उस चीज को कैसे साल बाई सा महने बाई महने कैसे एक उसको बांद के जो जोडी बनाई है अपनी माला बनाई है आपकी स्टोरी की वह दिखाया गया है पुल्वामा भी जो दिखाया गया है तो पुल्वामा एक बहुत ही बहुत दर्दनी हाथसा था भारत की डिफेंस की हिस्ट्री में और उस चीज का तो हमने बदला भी लिया फिर बाद में और उस चीज को भी इस फिल्म में शामिल किया गया है वो देखके अच्छा भी लगा और जो पुराने जो हमारे इमोशन से वो भी जागे हैं और उसके बाद जो में पता चलता है कि 370 हटता है और कैसे उस चीज से बहुत फायदा कार उनकी प्लाइनी है पुप देयरेक्टों प्लाइन वाप जो हम राइटर है और प्रोडिसर भी है और देर्यक्टर जो है अधित्य सूह जांवडे हैं तो डिरेक्शन और ध्या आच्पन अजय घिएसा मैंने का व्ल कु कट-कत है व्स्तिकर तो अगर किसी डिरेक्टर को अगर ये कोई कहे कि आपकी फिल्म ने बिल्कुल टाइम नी वेस्किया तो सबसे पहले यही बता देता है कि उनका काम अच्छा रहा है जो आपको लेगा कि यह नई भी होता तो भी चल जाता या तो यार इसे काफी नाटके रुपांतर टाइप का बता दिया गया ऐसा नहीं लगता है बहुत सारे ऐसे मुद्ध्य होते हैं जो शायद से डीप थरो रिसर्च के बाद ही कोई निर्देशक स्क्रीन पर दिखा सकता है और यहां पर उन्हों ने वो दिखाया है तो पता चलता है कि इसके पीछे शायद से कुछ सालों का उनका रिसर्च रहा है और काफी मेहनत है चोड़ी चीज़े जो है वो दिखती है मुझे अगर आप पूछे तो मेरे लिए उननेश बीस का ही मामला है पर बिकॉस फर्स्टाप जब शुरू होता है तो आपको बिल्डब देते हैं वो लोग थोड़ा सा तो मुझे फर्स्टाप थोड़ा सा उसमें बेटर लगता है सेकेंड आप में क्योंकि आपको पता है कि दीरे दीरे अब जो है वो क्या होने वाला है तो इसलिए मुझे फर्स्टाप थोड़ा सा ज्यादा बटाएंगे मोवी के लिए ओर्डियंस को बताना चाहूंगा कि आप भले ही किसी भी प्रकार की राजनेतिक सोच या की है और किस तरीके से किस सोच के साथ इस चीज को पूरा अंजाम दिया गया है और इसमें कितने लोगों की मेनत लगती है और इस चीज से आगे क्या हो सकता है भारत के लिबर्टरी वो भी आपको इस चीज को कितने श्रा मचाहिए पट्रस्टाइब